सब्सक्राइब कीजिए हेड्लाइंस स्पोर्ट्स और बैल आइकन को दबा कर ट्रुकेट की खबरे पाएं सबसे पहले भारत और शिरलंका के बीच दूसरे वंडे मैच में टीम इडिया ने शिरलंका को 393 रणों की चुनौती दी लियाजा शिरलंका भारत टीम के सामने नहीं टिक पाई और बुरी तरीके से इस मैच को गमा बैठी लेकिन मैच के दौरान कईयां से वाक्या आए जब तरशक तारी बजाने पर मजबूर हो गए जब बल्लेबाजी कर रहे थे गुनरत ने गुनरत ने लगातार शाहल पर शानदार शौट्स लगा रहे थे एक शौट्स वो आगे बढ़कर लगाना चाहते थे लेकिन महेंदर सिंग धुनी ने गुनरत ने के स्टम्प भी खेरते उसके बाद इसी ओवर में परेरा धोनी के आगे चालाकी करना चाहते थे और शॉर्ट लगाना चाह रहे थे लेकिन गेंध हवा में उचल गई और धोनी ने एक सूपरमैन कैच लपक लिया ये कैच धोनी से काफी दूर था और सबको ये लगा कि धोनी सकेच को नहीं पकड़वाएंगे लेकिन धोनी तो धोनी है धोनी ने ड्राइव लगा कर कैच को अपने दस्तानों में पसा लिया और परेरा को पवीलियन जाने पर मजबूर कर दिया आनके जब धोनी ने कैच पकड़ा तो की कोनी में हलकी सी चोट भी लग गई थी और कोनी छिलने कारण उने दर्द महसूस भी हुआ लेकिन धोनी अपने काम से बिलकुल हटने वाले नहीं थे और धोनी ने शानदार कैच पकड़ कर दिखा दिया क्यों में कितना दम बाकी है इस खबर में इतना ही लेकिन अगर आप धोनी के फैन है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेर कीचिए लाइक कीचिए और हेड्लॉइन स्पोर्स को क्रिकेट की खबरों के लिए अभी सब्सक्राइब कीचिए इस खबर में फिलाल इतना ही लेकिन आप भी अगर क्रिकेट के शौकीन है तो हेड्लॉइन स्पोर्स को बिलकुल फ्री में अभी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि क्रिकेट की सबसे तेज खबरे यही मिलेंगी